कि अपने दर्ती मात्र भूमी पना रहे हैं जो अतियासिक धर्ती प्रांतिकारियों की धर्ती वीरों की धर्ती और पिर्थों में पिर्थ हमारे मात्र प्रयागरा आ जा रहे हैं तो निश्चे तोर से वो एक बजे का कारिकरम है ये सिविल सोसाइटी का चार बजे आधरनी राहूल जी जिसमें भाग लेंगे और पूरी तरिके से ये कारिकरम उसमें समलित होंगे और जो देश के दर जो वातावर्ण चल रहा था जो आज उससे लड़कर जो राहूल जी इस अधर दिया है वहीं संदेश यहां से पुना देने का टाम करें कारकर मुगा यह करकं स्यूसाइटी की तरफ से जिसमें प्रभुदेजन और जो भी समाज के अंदर जो पना एक स्टान रखते हैं से सब्सक्राइब उसमें पस्तित रहे हैं कहां कहां से बगता रहा है कि प्रियाग राज खुदी आज यह सांसगर्थिक समसे बड़ी नगरी है हमारी यहीं जयदा तर लोग प्रियाग राज से ही उसमें उसमलित रहे हैं वहां पर कीनोट स्पीकर की तरह बुलाया गया है संविधान की सम्मान की रक्षा के लिए जो संकल्प लिया है बहुत सारे सिविल सुसाइटीज ने और जिसके लिए प्रतिबद्धिता है कॉंग्रेस पार्टी और राहूल गांदी जी की उसी कारिकरम पे उसी अपने संक को और मजबूत करने के लिए इस तरह की कारिकरम में उकल आमन कल आ रहे हैं वह वह अपने वक्तवी को रखेंगे और मैं यह भी बना दो लगबाग जो रूट से हुआ है एरपोर्ट में यह है कि हमारे देश की जो सबसे बड़ी ताकत है वह समिधान है जिसके वाज़े से पिछले सतर सालों में देश ने इतनी जादा तरक्य की है तो सविधान पे समय समय पे परहार भी होते रहते हैं और सविधान की सुरक्षा के लिए जो समिधान से बल लगते हैं जिनको ताकत मिलती है वो समिधान को सुरक्षित रखने के लिए समय समय पे अपनी प्रयास भ करते रहते हैं तो कल विभिन चार-पांच जैसे मैंने अभी इससे पहले भी बोला प्रेस्विगित्ती में लिखा है कि इन विश्यों के उपर विद्वान लोग अनुभवी लोग किस चर्चा करेंगे कि कैसे समिधान को सुरक्षित रखा जा और जो चार-पांच मुख्य जाते जन्यनना एक मुख्या है महिलाओं का सशक्ति करण है एक महबत की दुकान आपसे भाई-चारा बंदुति जिसका सम्विधान में जिक्र है उन सब विश्यों के उपर विद्वान लोग अपनी चर्चा करेंगे और आप तो पता है जब को इस तरह की ब्रेंस्टार्म होती है तो उससे कुछ ना कुछ अच्छा ही निकलता है समापंस हमारो लग लग अब यह समय जो है यह उनकी सुरक्षा कारणों से वो जानते हैं लेकिन हमारा प्रोग्राम जो है एक बज़े शिरू हो जाएगा और करीब करीब पांच में तक चलेगा तो उस दोरान कभी भी राहूल जी बीच में आ सकते हैं एक्जेक्टलिक इस समय आएंगे वो हमें भी नहीं मालूब जी मेरा नाम डॉक्टर अनिल जैहिंद है अब जी